पॉपॉलर सोशल मीडिया स्लेपिटी कंदील बलोच को 15 जुलाई 2016 की रात उनके अबाई शहर मुलतान में उनही के भाई ने कतल कर दिया है कंदील बलोच पॉपॉलर हुई अपनी बोल्ट वीडियो और कॉंट्रोवर्शल फेस्बुक स्टेटमिंट्स की वज़ा से कंदील बलोच जिनका असल नाम फाउजिया अजीम था उन्हें गैरत के नाम पर उनके भाई ने ही गतल कर दिया कंदील बलोच कुछ हफ़ते पहले अपने वालिद के साथ एज सेलिबरिट करने अपने आबाई शहर मुलतान गई और 15 जलाई 2016 की रात उनके भाई ने उन्हें गैरत के नाम पर खतल कर दिया कंदील बलोच के करियर की अगर बात की जाये तो उन्हें सबसे पहले एक पॉपलर शोप पाकिस्तान आइडल में आडिशन देते देखा गया जहां उन्होंने जज़िस से सिलेक्शन ना होने पर नाराजकी का इजहार भी किया कंदील बलोच की वक्तन फवक्तन कॉंडरोवोशल वीडियोस सूशल मीडिया पर आती रही इस वीडियो के वाइरल होते ही कंदील बलोच को सोशल मीडिया में बहुत बजीराई मिली मैं कंदील बलोच आन रिकार्ड ये बात करती हूं कि अगर इस दफार 18 मार्च को होने वाले मैच में पाकिस्तान अगर इंडिया को हरा देता है तो मैं पूरे मलक के लिए पूरे मलक के लिए स्ट्रिप टैंस करूंगी और बहुत टैंस करूंगी हमारे क्लिच शाहिदा अरी को तो शाहिद मेरि उचान देखो मेरे गुसन का भूल जाओ जो बाराओ देखो तो इनसान उसी पे गुसा करता है, या उसी से गिला करता है, जिसे प्यार होता है, तो उसी इसको भूल जाओ, सिर्फ एक दफ़ा, सिर्फ एक दफ़ा इंजिया को हरा दो, प्लीज, आप जो कुछ बोलो कि मैं करूगी आपके लिए, कुछ भी कर लों कि लेकिन इस दफ़ा कंदीर बलोच का ये मानना था कि सोसाइटी में कुछ भी अच्छा नहीं है, ये एक मेल कंट्रोल्ड सोसाइटी है, लेकिन उनके आने वाली हर वीडियो किसी ना किसी मेल से ही रिलेटिड रही, अब चाहे वो शाहित खाना अफरीदी को स्ट्रिप डैंस की आफर हो, या फिर इंडियन प्लेइर विराथ गोली से महबत का खुले आम इजहार हो, या फिर पाकिस्तानी स्वपर हीरो इमरान खान से एक मुलाकास की तरब, या फिर मुफती साहब के साथ अपनी वीडियोज और पिक्स को लीग करना हो, या फिर उनकी शादियों और उनकी शोहरों से जुड़ी खबरे हो हर वीडियो का मकसद अपने मैसेजिस को किसी ना किसी सेलेबरिटरी तक पहुचाना था कंदील बलोच की रिसेंटली रिलीस होने वाली आखरी वीडियो ये वीडियो बहुत ही शोकिंग रही जिसमें उन्होंने एक यंग सेंगर के साथ आखरी मर्तबा परफॉर्म किया और इसके बाद अब हमें कंदील बलोच ना तो सोशल मीडिया पर दिखाई देंगी और ना ही किसी कॉंट्रोवर्शल वीडियो में